अब सिवान में कोई फेरी लगाकर शराब नहीं बेच पाएगा, क्योंकि अब बिहार में ऊपर वाला सब देखेगा। अब से हर गांव, हर पंचायत में CCTV Camera लगा होगा और उसे शराब पीने वालों को पकड़ा जाएगा और उसकी निगरानी मुखिया और सरपंच जी करेंगे। यानी सरकार ने उनसे भी ओवरटाइम करवाने का फैसला ले लिया है। खबर यह है कि बिहार पहला राज्य होगा जहां शराबबंदी को सफल बनाने के लिए हर पंचायत में सरकार CCTV Camera लगवाएगी और वह भी एक या दो नहीं बल्कि 100 CCTV Camera हर पंचायत में। बाकी हम उम्मीद करते हैं कि बिहार सरकार बलात्कार को रोकने के लिए, अपराध को रोकने के लिए, लूट गुंडई को रोकने के लिए, भूखमरी से मरने वालों के आंकड़े जानने के लिए, सरकारी स्कूलों की व्यवस्था को समझने के लिए, सरकारी दफ्तरों में होने वाले भ्रष्टाचार और घुसखोरी को रोकने के लिए, पुलिस वालों की गुंडागर्दी को रोकने के लिए सहित तमाम चीजें हैं जिनको सही करने और रोकने के लिए जल्द ही CCTV Camera लगवाना शुरू करेगी। और कार्यक्रम शुरू करने से पहले एक सलाह भी देते चलेंगे कि सरकार अपने दो चार मंत्रियों के आगे पीछे भी CCTV Camera लगवा दे, ताकि उनके बारे में भी थोड़ी सच्ची झूठी जानकारी जनता के बीच आ सके। बाकी यह Janta Junction Show है और मैं मोहित कुमार सिंह। आज बात बिहार में शराबबंदी को सफल बनाने के लिए लगने वाले CCTV कैमरों के बारे में। सबसे पहले तो बधाई कि अब सरकार शराब को बंद करने के लिए सीरियस नजर आ रही है। कुछ दिन पहले तक कम सीरियस थी, इसीलिए चेक पोस्ट पर CCTV Camera लगवा रही थी। अब ज्यादा सीरियस है, इसीलिए गांव और पंचायत में भी CCTV Camera लगेंगे। बिहार में तकरीबन छह साल का वक्त गुजर चुका है शराबबंदी को लागू हुए और इंस्टॉलमेंट में सरकार सीरियस हो रही है। nitish kumar के अहंकार की प्रयोगशाला बन चुका बिहार अब एक और नए प्रयोग को देखने जा रहा है। सरकार अब हर पंचायत में CCTV Camera लगाकर देखने की कोशिश करेगी कि शराब कहां से कहां जा रही है और कौन ले जा रहा है, कौन बेच रहा है। बाकी हम यह सवाल नहीं पूछेंगे कि तमाम सुरक्षा संसाधनों से लैस बिहार विधानसभा में मिली शराब की बोतलों पर अभी सरकार ने क्या रिपोर्ट पेश की। हम यह भी नहीं पूछेंगे कि अगर बिहार की सबसे सुरक्षित जगह पर शराब पहुंच सकती है और उसके बारे में सरकार को पता नहीं चल पाता है, सरकार जनता को क्यों नहीं बता पाती है। बाकी अगर शायर होता तो ये कहता कि जाहिद शराब पीने दे विधानसभा में बैठकर, या वो जगह बता दे जहां पर CCTV ना हो। खैर, उस घटना को इतने दिनों के बीच जाने के बाद भी कोई सच्चाई न बता पाने वाली सरकार कैसे दावा कर सकती है कि CCTV लगवा देने से सारे शराब तस्कर शराब बेचना बंद कर देंगे और बिहार में सख्त शराबबंदी लागू हो जाएगी। खबरों के मुताबिक बिहार सरकार के पंचायती राज विभाग ने तय किया है कि अब हर पंचायत में 100 CCTV कैमरे लगाए जाएंगे, जिससे कि गांव के किसी भी कोने में शराब तस्करी की घटनाओं पर नजर रखी जा सके और तस्करों को चिन्हित करके वाजिब कार्रवाई की जा सके। और यह काम तब किया जाएगा जब पंचायत चुनाव निपट जाएंगे, ताकि चुनाव के दौरान हो रहे ऊंच नीच को कवरेज ना मिले।
पंचायती राज मंत्री samrat chaudhary ने बताया, हर पंचायत में लगभग 100 कैमरे लगाने की योजना है। इन सभी कैमरों का एक्सेस प्रमुख लोगों के मोबाइल पर दिया जाएगा। पंचायत के मुखिया, सरपंच, संबंधित थाने के प्रभारी अपने मोबाइल पर इसको देख सकेंगे। सभी के मोबाइल पर 15 दिन का बैकअप भी होगा। कैमरे काफी हाई टेक्नोलॉजी के होंगे, सेटअप बॉक्स की कोई जरूरत नहीं होगी। कुछ पंचायतों को मिलाकर एक कंट्रोल रूम बनाया जाएगा। इससे अपराधी और शराब तस्करों पर बराबर नजर रखी जा सकती है। आगे मंत्री जी का कहना है कि शराबबंदी कानून के साथ खिलवाड़ करने वालों पर भी लगातार एक्शन लिया जाता रहेगा। शहरी इलाकों में तो पुलिस शराब तस्करों को पकड़ लेती है, लेकिन ग्रामीण इलाकों में तस्कर दूरी का फायदा उठाकर तस्करी करते हैं और पुलिस के आने की भनक लगते ही भाग भी जाते हैं। ऐसे में ग्रामीण इलाकों में शराब तस्करों पर नकेल कसने के लिए अब पंचायती राज विभाग सरकार की मदद करेगा। हम ईश्वर से प्रार्थना करते हैं कि माननीय मंत्री जी का कहा हुआ एक एक वाक्य सार्थक साबित हो और बिहार में शराबबंदी लागू हो, और उसके साथ साथ प्रार्थना इस चीज की भी कि नल जल परियोजना की तरह Camera Camera ना खेल लिया जाए, वरना सवाल तो यह भी उठेगा कि Camera लगवाने में हुई गड़बड़ी की रिकॉर्डिंग किस कैमरे में हुई है। बाकी ये बताते चले कि साल 2011 बीतने को है और सरकारी आंकड़ों के मुताबिक 90 लोगों की मौत जहरीली शराब से अब तक हो चुकी है और आंकड़ों के इतर की गिनती नहीं बताई जाएगी। सीसीटीवी कैमरे लगने के बाद सारे आंकड़े खुद ब खुद सामने आ जाएंगे, ऐसा सरकार का दावा है। अब आते हैं इन शॉर्ट्स की तरफ। पहली खबर, उत्तर प्रदेश के लखीमपुर में हुई हिंसा को आज एसआईटी ने सोची समझी साजिश बताया है। एसआईटी के जांच अधिकारी ने आरोपियों के खिलाफ धाराएं बढ़ाने के लिए कोर्ट में अर्जी दे दी है। कोर्ट ने केंद्रीय गृह राज्य मंत्री अजय मिश्रा टेनी के बेटे आशीष मिश्रा उर्फ मोनू समेत 14 आरोपियों को कोर्ट में पेश किया है। माना जा रहा है कि कोर्ट एसआईटी को इस मामले में धाराएं बढ़ाने की अनुमति दे सकता है। इसके बाद मंत्री के बेटे सहित बाकी आरोपियों पर हत्या और आपराधिक षड्यंत्र का मुकदमा चलेगा। केंद्रीय गृह राज्य मंत्री अजय मिश्रा के बेटे आशीष मिश्रा मोनू समेत 14 आरोपियों के विरुद्ध पहले धारा दो सौ उन्यासी, तीन सौ अड़तीस, तीन सौ चार ए के तहत मामला दर्ज किया गया था। जांच के बाद एसआईटी ने इसे सोची समझी साजिश बताया। अब जांच एजेंसी ने धारा 307, 326, 302, 34, 120 बी, एक सौ सैंतालीस, एक सौ अड़तालीस, एक सौ उनचास, तीन बट्टा पच्चीस बट्टा तीस के तहत मुकदमा चलाने के लिए कोर्ट में अर्जी दी है। अब आते हैं दूसरी खबर पर। ममता बनर्जी भाजपा के खिलाफ देश भर में विपक्षी क्षेत्रीय पार्टियों को एकजुट कर रही हैं और कांग्रेस को भी अपने अंडर काम करने का एक प्रकार से न्योता दे रही हैं। वो इस दौरान कह रही हैं कि कांग्रेस अगर चाहे तो टीएमसी के गठबंधन में शामिल हो सकती है। ममता ने कांग्रेस पर एक सुस्त जमींदार की तरह बर्ताव करने का आरोप भी लगाया। बता दें कि उन्होंने दिसंबर की शुरुआत में एनसीपी चीफ शरद पवार और शिवसेना के नेताओं से मुंबई जाकर मुलाकात की थी। कांग्रेस के कई नेताओं को तोड़ने के बाद उन्होंने अब शरद पवार की पार्टी में भी गोवा में सेंध लगा दी। सोमवार को उन्होंने गोवा में एनसीपी के सीनियर लीडर और विधायक चर्चिल अलेमाओ और उनकी बेटी वालंका को टीएमसी में शामिल कराया।
अब आते हैं तीसरी खबर पर। प्रधानमंत्री narendra modi दो दिवसीय काशी दौरे पर है। आज पीएम ने भाजपा शासित राज्यों के बारह राज्यों के मुख्यमंत्रियों के साथ बैठक की, जिसमें सरकार की नीतियों, योजनाओं के प्रचार प्रसार, आगामी विधानसभा चुनाव, जनता से जुड़ाव जैसे तमाम बिंदुओं पर गहन मंथन हुआ है। तय कार्यक्रम के मुताबिक आज पीएम महामंदिर धाम जाएंगे। पीएम विहंगम योग के अंठानवे वार्षिकोत्सव को भी संबोधित करेंगे। अब अगली खबर, केंद्र सरकार की महत्वाकांक्षी चार धाम परियोजना को आज सुप्रीम कोर्ट ने अनुमति दे दी है। सुप्रीम कोर्ट ने ऑल वेदर राजमार्ग परियोजना में सड़क की चौड़ाई बढ़ाने और डबल लेन हाईवे बनाने के लिए केंद्र को अनुमति दी है। यह अनुमति मिलने के बाद चार धाम परियोजना के तहत भारत की चीन तक पहुंच और आसान हो जाएगी और किसी भी मौसम में भारतीय सेना चीन से सटी सीमाओं पर पहुंच सकेंगी। कोर्ट ने मामले की सुनवाई करते हुए कहा कि हाईवे निर्माण के लिए सड़क की चौड़ाई बढ़ाने में रक्षा मंत्रालय की कोई दुर्भावना नहीं है। अदालत सशस्त्र बलों की ढांचागत जरूरतों का अनुमान नहीं लगा सकती है। अब आते हैं आज के कानून के हिस्से पर। सुप्रीम कोर्ट ने देश भर में बच्चों की दुर्दशा के संबंध में स्वतः संज्ञान लेते हुए राज्य सरकारों और केंद्र शासित प्रदेशों को बिना किसी देरी के उन बच्चों की पहचान प्रक्रिया पूरा करने का निर्देश दिया है। सुप्रीम कोर्ट ने साफ किया कि राज्य सरकारों और केंद्र शासित प्रदेशों को फिलहाल बाल अधिकार संरक्षण आयोग या न्यायालय द्वारा विकसित एसओपी 2.0 में एनसीपीआर के द्वारा निर्धारित चरणों के हिसाब से आगे बढ़ने के लिए किसी और निर्देश की प्रतीक्षा करने की आवश्यकता नहीं है और इस मामले में राज्य सरकारें तेजी से कदम बढ़ाएं। शुरुआत में एमिकस क्यूरी गौरव अग्रवाल के अनुरोध पर पीठ ने एनसीपीसीआर द्वारा दायर हलफनामे पर विचार किया और इसके स्टेटस के बारे में पूछताछ की। अतिरिक्त सॉलिसिटर जनरल नटराज ने न्यायालय को अवगत कराया कि कुछ राज्यों ने अपने हलफनामे दाखिल करने के लिए और समय मांगा है। अब आते हैं कार्यक्रम के अंतिम हिस्से पर, जो है नसीहत। आज की नसीहत सर्वपल्ली राधाकृष्णन की तरफ से। सर्वपल्ली राधाकृष्णन ने कहा है कि धर्म के बिना इंसान बिना लगाम के घोड़े की तरह है। तो समझिए इस बात को कि धर्म हमारे जीवन का मूल आधार है और हम इसके बिना बेकार हैं। बाकी मौज करिए, कल फिर मिलेंगे, तब तक के लिए हमें दीजिए इजाजत। मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह, धन्यवाद।